दुनिया में कई आतंकी आए और गए, लेकिन आज भी जब लोग ओसामा का नाम सुनते हैं तो खौफ से कांप उठते हैं। ओसामा ने पूरी दुनिया को अपने आतंक से डराकर रखा था। ओसामा के बारे में कुछ ऐसी बातें हैं जो बहुत कम लोग ही जानते हैं। शायद आपको मालूम होगा कि ओसामा गरीबी में नहीं बल्कि एक अरबपति परिवार में पल्ला बढ़ा था। उसके पिता एक अरबपति बिजनेसमैन थे। सऊदी अरब के एक अमीर कंस्ट्रक्शन कारोबारी के घर जन्मा ओसामा बिन लादेन पढ़ाई के दौरान ही धार्मिक कट्टरपंथी समूहों के संपर्क में आ गया था। यह पहली बार था जब उसका झुकाव आतंकवाद की तरफ हुआ था। उसने 1988 में अलकायदा की स्थापना की। कई छोटे बड़े हमले से उसे पहचान नहीं मिली, लेकिन जब उसने अमेरिका पर 9/11 हमला किया तो उसे दुनिया का सबसे बड़ा आतंकी घोषित किया गया। उन्नीस सौ सत्तावन में ओसामा बिन लादेन का जन्म सऊदी अरब के जेद्दाह ये यमन के कंस्ट्रक्शन कारोबारी मुहम्मद बिन लादेन के घर हुआ था। मुहम्मद उस समय के सऊदी के राजा फैजल के करीबी दोस्त थे और उनका बिन लादेन ग्रुप मक्का मदीना की मस्जिदों के रख-रखाव का काम करता था। जब उन्नीस सौ अड़सठ में मात्र तेरह साल की उम्र में ओसामा बिन लादेन के पिता की मौत हो गई तो उसे और उसके भाइयों को 300 मिलियन डॉलर की संपत्ति विरासत में मिल गई थी। उसने अपनी शुरुआती पढ़ाई जेद्दाह के ही अब्दुल अजीज यूनिवर्सिटी से सिविल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की। ओसामा के पूर्व सहपाठियों के अनुसार वह रात में क्लबों में भी जाता था और अपने रईस दोस्तों के साथ शराब भी पीता था। वो पढ़ाई खत्म करके अपने परिवार के बिजनेस को संभालने की तैयारी में था, लेकिन ज्यादा दिनों तक वह अपनी पढ़ाई को जारी नहीं रख पाया। ओसामा बिन लादेन ने अरब अफगानियों और उनकी फैमिली को मदद पहुंचाने के लिए the base नाम से एक समूह बनाया। इसे बाद में अलकायदा के नाम से जाना गया। उन्नीस सौ नवासी में अफगानिस्तान से सोवियत संघ के हटने के बाद वे एक बार फिर अपने परिवार के बिजनेस को संभालने के मकसद से सऊदी पहुंचा। उसने अपने संगठन को मजबूत करने के लिए फंड जुटाना शुरू कर दिया और बाद में यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन बन गया। बिन लादेन ग्रुप के वर्कर डेनियल ओमान के अनुसार ओसामा को उसके भाइयों और सऊदी अरब किंगडम की तरफ से बहिष्कृत किया जा चुका था। 2001 में अलकायदा ने 11 सितंबर को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ट्विन टावर और पेंटागन पर हमला किया था।